कि अस्वाम अलेकूम दोस्तों कैसे वह उमीद करता हूं आप सब ठीक होंगे आप देख रहे हैं और सिस और डिये चैनल में खुशामदीद अज हम बात करेंगे फैंसल डीजी बेंक के आवले से अगर आप अगर आप कुईक लॉगिन करना चाहते हैं तो आपको क्विक बनेन पड़ेगा जो आज मैं आपको बताऊंगा कैसे वह बनता है हमारे अप्लिकेशन अमारे फैंसल डीजी जो आप्लिकेशन है उसमें है एक क्विक पेंग का ओप्षन तो आज हम बात करेंगे उसको कैसे इनेबल कर सकते हैं सबसे पहले आपने सबसे पहले आपने इसल डीजी बैंक एप में आना है जो भी आपका यूजर नेम आपने बनाया है उस यहां पर लिखके इसको उपन कर दे पहले है तो हम हमने अपना यूजर नेम दिया है तो यहां पर आपने जो भी इमेल और जो भी आपको मुबैल नमबर होगा उस पर एक क्विक उस पिन है तो उपन हो जिलिए है देखें यह हमारी उपन हो गई तो यहां पर नजर आ रही है आपको थ्री डॉट्स यह यहां पर क्लिक करेंगे हमने जैसे यहां पर क्लिक किया तो हमारी सारी जो भी ऑप्शन है यह सब ओपन हो गए तो हम बात करेंगे आज हम क्विक पिन कैसे बनाते हैं कि यहां पर उप्शन है कि यह वाला एक मिन में आपको दिखा देता हूं यह वाला कि यह वाला कि इस पर हम क्लिक करेंगे जैसे हमने यहां पर क्लिक किया तो आपकी सारी डिटेल आजाएगी यहां पर तो यहां यहां पर मैनेज क्विक पिन अपडेट क्विक पिन यहां पर पहले आप पिन बनाएंगे फिर आप उसको अपडेट भी कर सकते हैं या चेंज भी कर सकते हैं तो आप अपना पर इसको ओपन करते हैं देखिए जो भी आप यहां पर फोर डिजिट बनाएंगे तो अब जैसे ही आपना जैसे ही एकड़ यहां पर लिकाओ है क्रेट तो हम अपना फोर डिजिट का पिन बनाते हैं क्रेट एक लिक करेंगे तो यहां पर देखिए login pin created successfully तो हमारा pin बन चुका है अगर आप यहां से नीचे वाले option पर इसको update भी करना चाहते हैं तो यहां पर उपर वाला username, password new quick pin फिर confirm तो मैं नहीं करूंगा मैं एक बार आपको चेक करके दिखा देता हूँ हमारा quick pin बनाए या नहीं हम जैसे इफेंसल डीजी बैंक एप को open करेंगे login यहां पर लिकाओ है login यह आला इस पर click करेंगे हम तो यह देखें पहले हमारे पास इस तरह का interface आता था अब नीचे यहां पर यहां पर देखो quick pin आ गया तो हम इस पर click करेंगे यहां पर अपना जो भी quick pin बनाया हमने और यहां पर लिखेंगे तो जैसे हम यहां पर लिखेंगे अपना quick pin तो login कर लेंगे देखें हमारा जो भी phone number या email पर हमें एक one time password देगा हो हमें यहां security court तो उसको verify करने के बाद हमारी app open हो जाएगी तो कैसी लगी हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी हमारी यह वीडियो में कॉमेंट में बताएगा और लैक और शेयर कीजिएगा हमारे चैनल को subscribe कीजिएगा एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं तब तक के लिए अल्लाँ आपिस